नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मध्य प्रदेश के 19 फरवरी के Current Affairs में। मैं हूं नीलेश और आप सभी का आज के Current Affairs में स्वागत करता हूं। और शुरुआत एक महत्वपूर्ण जानकारी के साथ कि यदि आप MPPSC प्री 2024 की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप exam gurooji के प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं। टोटल 80 टेस्ट है, जिसमें आपके यूनिट वाइज, टॉपिक वाइज और साथ में एफएलटी मिला करके टोटल 80 टेस्ट हैं। ज़्यादा जानकारी आपको नीचे दिए गए नंबर पर मिल जाएगी। आपको इसकी जो शेड्यूल है वो भी पीडीएफ के रूप में मिल जाएगी। 799 की टेस्ट सीरीज है और MP GK की बुक की एक स्पेशल क्लास आज आपकी दोपहर तक ली जाएगी या शाम तक, जिसमें आप हम, हम जो भी अपना नया सिलेबस मध्य प्रदेश के टॉपिक अपडेट हुए हैं, इकोनॉमी के, एमपी के और जो जनजातियों वाले चैप्टर्स ऐड हुए हैं, वो सभी के सभी के बारे में आपको प्रॉपर जानकारी दी जाएगी। बुक आज शाम से आपके पास उपलब्ध रहेगी। हमने अपना कंटेंट पूरा प्रिपेयर कर लिया है, उसके बारे में उस बुक में क्या-क्या है उसकी आपको पूरी एक डेमो पीडीएफ भी उपलब्ध कराई जाएगी। साथ ही में उस क्लास में बताया जाएगा, 10 से 15 मिनट में हम पूरी बुक का ओवरव्यू आपको देंगे। तो शाम के समय में क्लास रहेगी, आप उसको देखना नहीं भूलेंगे। क्लास आपको दोपहर 12 बजे के बाद देख जाएगी, उसका नोटिफिकेशन ऑन कर लेना है। शुरुआत आज के विचारों के साथ हमेशा की तरह औरों को, औरों के जोर पर अगर उड़कर दिखाओगे, अपने परों से उड़ने का हुनर भूल जाओगे। तो हमें अपने खुद का हुनर मालूम होना चाहिए और हमें अपने हुनर पर यानी हमें अपनी काबिलियत पर भरोसा होना चाहिए और हमारी काबिलियत में जो कमी है उसको हमें पूरा करने में, उसको हमको सही करने में पूरा अपना एक जीवन लगा देना चाहिए, क्योंकि कमियां हमेशा बनी रहती हैं और जीवन में हमेशा सुधार बना रहता है और गुंजाइश हमेशा रहती है। तो हमें औरों के जोर पर नहीं उड़ना है, हमें स्वयं के जो हमारे पर हैं उन पर विश्वास करना है, अपने हुनर पर विश्वास करना है और आगे बढ़ना है और रुकना बिल्कुल भी नहीं है। निरंतर मेहनत करते रहिए और बिल्कुल भी मत रुकिए। शुरुआत करेंगे पहले प्रश्न के साथ कि यू टिरोट सिंह कहाँ से संबंधित है। देखिए, ये भारत सरकार का कार्यक्रम था, ये जो संबंधित है ये खासी पहाड़ियों से संबंधित है। जनजातियां आपके टॉपिक में हैं। सरकार पिछले 3 से 4 वर्षों से जो जनजाति समाज है हमारा, जो बहुत इतिहास की किताबों में बहुत खो गया था, जिनके बारे में कभी चर्चा भी नहीं की जाती थी, भारत के इतिहास में बहुत बड़ा योगदान है, हमारी संस्कृति में बहुत बड़ा योगदान है। हम अपने इतिहास पे यदि जाएं तो जनजाति समाज को जिस प्रकार से बिल्कुल एक किनारे करके रख दिया गया था, उनको एक तरह से पिछड़ा बना दिया गया था, उनको हम एक वनवासी के रूप में जानने लगे थे। तो ये एक बहुत बड़ी हमारी एक ऐतिहासिक गलती थी। और ये जो वर्तमान में जनजाति समाज को आगे लेकर के आया जा रहा है, उनके इतिहास को बताया जा रहा है, उनकी संस्कृति को बताया जा रहा है और उनके जो ट्रेडिशंस हैं उनको जिस प्रकार से बताया जा रहा है कि हमसे भी ज़्यादा अपने वो ट्रेडिशंस के मामले में बहुत आगे हैं, हम उनको, हमारा बस एक चीज़ का अंतर है कि हम आर्थिक रूप से सक्षम हो गए हैं, वो आर्थिक रूप से उतने सक्षम नहीं हो पाए क्योंकि हमने शिक्षा पहले पा ली, उन्होंने शिक्षा बाद में पाई। अदरवाइज आप यदि मॉडर्नाइजेशन के बारे में बात करो या उनके बाकी के कल्चर के बारे में बात करो तो कहीं ना कहीं बहुत सारे कल्चर ट्रेडिशंस हमारे उनसे मिलते जुलते हैं। हम, हमारी एक सिर्फ देखने का नज़रिया अलग है। तो सरकार इस समय बहुत ज़्यादा में प्रमोट कर रही है, इनके बारे में रिसर्च कर रही है, हमें लेके आ रही है। तो उन्हीं में से एक जुड़ा हुआ नाम है यू तिरोट सिंह। अभी हाल ही में क्या हुआ है, ढाका का जो इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र है, यहाँ पर क्या किया गया है, यहाँ पर यू तिरोट सिंह की एक प्रतिमा का अनावरण किया गया है। और ये खासी हिल्स के एक स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्होंने ब्रिटिशों के जो उपनिवेशवाद था उसके खिलाफ विद्रोह किया था। वहाँ के जो उप मुख्यमंत्री हैं, बांग्लादेश के जो उच्चायुक्त हैं, इन्होंने मिलकर के संयुक्त रूप से इस प्रतिमा का अनावरण किया है। तिरोट सिंह आदिवासी समुदाय के आदिवासी मुखिया थे। उन्होंने मेघालय की जो खासी पहाड़ियां हैं वहाँ पर एक नायक के रूप में काम किया था। आप ऐसा कह सकते हैं कि जैसे हमारे प्रदेश में टाटा मामा का योगदान है उस पूरे क्षेत्र में, तो कहीं ना कहीं उनका भी उस क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान था। 19वीं सदी के आसपास उन्होंने काफ़ी अच्छे कार्य किए थे वहाँ पे। उनकी मृत्यु को मेघालय में यू तिरोट सिंह दिवस के रूप में मनाया जाता है और राजकीय अवकाश भी रहता है। बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि भारत सरकार का इस कार्यक्रम में इन्वॉल्वमेंट था, तो नाम याद रखना है, कहीं पे अपडेट करके रखना है। हाल ही में कौन सा भारतीय क्रिकेटर 500 टेस्ट विकेट तक पहुंचा है? तो वो कोई और नहीं, रविंद्र रविचंद्रन अश्विन है। इन्होंने 98 मैच में 500 विकेट लिए हैं और ऐसा करने वाले ये भारत के दूसरे व्यक्ति हैं। अनिल कुंबले इसके पहले 105 मैचों में लिए थे, लेकिन उनसे कम मैचों में लेने वाले ये भारत के कौन है, पहले व्यक्ति हैं। अनिल कुंबले ने 105 मैचों में 500 विकेट लिए थे और रविंद्र चंद्र रविचंद्रन अश्विन ने 98 मैचों में लिए हैं और ये 500 विकेट तक पहुंचने वाले तीसरे स्पिनर बने हैं, राइट हैंड के तीसरे ऑफ स्पिनर बन गए हैं और नौवें गेंदबाज है। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे प्रश्न क्रमांक तीन की। नथारा की पाल किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? नथारा की पाल जो है लौह अयस्क के लिए फेमस है और ये राजस्थान में है। राजस्थान के जो खनन विभाग है वहाँ ने करौली में हिंडन के पास खेड़ा दादरोली डोडपुर लिलोटी पे यहाँ पे लगभग 840 मिलियन टन से अधिक लौह अयस्क की खोज करी है। ये वहाँ पे पाया गया है और साथ में मैग्नेटाइट और हेमेटाइट दोनों प्रकार के यहाँ पे पाए गए हैं। और भारत सरकार भी इसमें, क्योंकि जो खनन विभाग है तो साथ में भारत सरकार का भी इन्वॉल्वमेंट है और इंडियन ज्योग्राफी में अब ज़्यादा फोकस रहेगा mppsc का, क्योंकि वर्ल्ड ज्योग्राफी हट चुकी है। तो एक आध प्रश्न आपको इन जगहों से मिल सकते हैं। बात करी जाए लौह अयस्क की, तो देखिए प्राकृतिक खनिज का संयोजन है। ये पृथ्वी की जो हमारी सतह होती है वहाँ पर ये पाए जाते हैं और गर्मी और उसकी जो अनुकूल परिस्थितियाँ होती हैं तो एक धात्विक लोहा के रूप में ये मिलते हैं और इनको जो है कोक वगैरह जो होता है उसका अपचायक एजेंट होता है उसके द्वारा संशोधित किए जाते हैं। कई जिस चार प्रकार के होते हैं, एक हेमेटाइट होता है, अयस्क लौह अयस्क होता है जो ये लाल रंग का होता है, लगभग 70% इसमें धात्विक लोहा होता है।
और सबसे अच्छी गुणवत्ता वाला लौह अयस्क माना जाता है। अब मैग्नेटाइट की बात करी जाए जो हमारे मध्य प्रदेश में पाया जाता है, दूसरा सबसे अच्छा अयस्क होता है, 60 से 70% इसमें धातु लौह अयस्क सामग्री होती है और साथ में इसमें चुंबकीय गुण भी पाए जाते हैं। और लिमोनाइट जो होता है ये येलो कलर का होता है, 40 से 60% का धात्विक लौह तत्व होता है। हेमेटाइट और मैग्नेटाइट की तुलना में यदि आप बात करो तो इसकी जो गुणवत्ता होगी स्वाभाविक रूप से थोड़ी सी कम होती है। साइड जो साइडराइट है ये कम गुणवत्ता वाला लौह अयस्क है, 40% ही इसमें धात्विक लोहा पाया जाता है। अशुद्धियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं और आर्थिक रूप से भी ये उतना लाभप्रद नहीं रहता किसी राज्य के लिए। यदि उसको खुद उसकी खनिज खनन होता है तो उसमें उतना ज़्यादा उसको लाभ नहीं मिलता है। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे प्रश्न क्रमांक चार की कि सुमात्रा द्वीप कहाँ पर स्थित है। तो यह इंडोनेशिया में है और खबरों में इसलिए है क्योंकि वहाँ पर चुनाव हुए थे, वहाँ के राष्ट्रपति चुन लिए गए हैं। तो राष्ट्रपति का नाम याद रखना है, प्रभो सुबियांतो वहाँ के राष्ट्रपति हैं और वहाँ पर उन्होंने लगभग साठ परसेंट के आसपास वोट हासिल किए हैं। इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, सत्रह सौ से अधिक द्वीप है। जैसे हमारा लक्षद्वीप होता है, छोटे-छोटे द्वीपों से मिलके एक लक्षद्वीप बना है, उसी प्रकार से ये पूरा का पूरा देश बना है, सत्रह सौ से अधिक द्वीप हैं। और हमारा जो दक्षिण एशियाई पूर्वी एशियाई देश है वहाँ पे प्रशांत महासागर में स्थित है। यहाँ पर Dutch East Dutch East Indies के नाम से पहले जाना जाता था। 1945 में नीदरलैंड से इन्होंने स्वतंत्रता प्राप्त करी और दुनिया का सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला देश है। हाल ही में इन्होंने क्या किया है कि जो अपनी राजधानी है उसको शिफ्ट किया है दूसरी जगह, क्योंकि वहाँ पर धीरे धीरे जो इस समय इनकी राजधानी जकार्ता है वो डूबने की कगार में, भविष्य में वो डूब सकती है। तो उसको लेकर के इन्होंने जो नई राजधानी अपना नाम दिया है नुसंतारा उसका नाम दिया है और आने वाले समय में उनकी ये राजधानी होगी। वहाँ पर शिफ्टिंग चल रही है, जो भी डेवलपमेंट्स होते हैं वो कर रहे हैं। इसके अलावा मलेशिया ने भी अपनी राजधानी 2003 में कुआलालंपुर से पुत्रजया ट्रांसफ़र की थी। म्यांमार ने 2006 में रंगून से जो अपनी राजधानी नेपिडा में स्थानांतरित की थी। राजधानी वर्तमान में जकार्ता, मुद्रा वहाँ की इंडोनेशियाई रुपया है। इंस्पायर्स कार्यक्रम को किस बहुराष्ट्रीय संस्थान के द्वारा सहायता प्रदान की जाती है? तो जो इंस्पायर कार्यक्रम है ये वर्ल्ड बैंक की सहायता से चल रहा है। सिक्किम में इसको लॉन्च किया गया, वर्ल्ड बैंक से इसको फंडिंग लेकर के। इंस्पायर कार्यक्रम देखिए, इसका फुल फॉर्म यदि बात करो आप तो innovation in science pursuit for inspired research. नाम से समझ में आ गया कि यदि आप की उम्र क्या क्या कहते हैं, आप युवा हो और आपकी उम्र 10 वर्ष है और 32 वर्ष तक के हो, यानी आप स्कूल से लेकर के कॉलेज तक के स्टूडेंट हो और साइंस के क्षेत्र में कुछ अच्छा कार्य करना चाहते हो, तो सरकार क्या करती है कि उनको प्रमोट करने के लिए, उनको आगे बढ़ाने के लिए, वैज्ञानिक तैयार करने के लिए स्कीम चला रही है। तो सरकार का मोटा-मोटा उद्देश्य है कि हमें विज्ञान के प्रति लोगों को क्या करना है कि उनके अंदर जिज्ञासाओं को आगे बढ़ाना है ताकि वो नई रिसर्च करें, कुछ नया कार्य करें और उसमें इंटरेस्ट जगाना है।
क्योंकि हमारे यहाँ वैज्ञानिकों की कमी ताकि ना हो, ताकि नए नए शोध हों, ठीक है। तो इन्हीं सब चीज़ों को, उद्देश्यों को लेकर के योजना चल रही है। सरकार ने इस पे लगभग 2008 में 2000 करोड़ रुपए की लागत से इसको शुरू किया था। प्रधानमंत्री ने 13 दिसंबर 2008 को इसकी योजना की शुरुआत करी थी और 10 से 32 वर्ष के जो आयु वर्ग के युवा होते हैं वो इसमें सम्मिलित होते हैं। बात करी जाए अगले प्रश्न की, तो निम्न में से कौन तुलसी पीठ चित्रकूट के संस्थापक हैं? तो इसकी बात करी जाए तो जगत गुरु रामभद्राचार्य जी इसके संस्थापक हैं। खबरों में क्यों है? क्योंकि इनको जो अभी आ, क्या कहते हैं पुरस्कृत किया गया है ज्ञानपीठ पुरस्कार से, दो लोगों को किया गया है, एक गुलजार को और जगत गुरु रामभद्राचार्य जी को, दो लोगों को किया गया है। चित्रकूट में इनका जो है तुलसीदास जी के नाम पर इन्होंने तुलसी पीठ एक धार्मिक और सामाजिक सेवा संस्था की स्थापना करी है, उसके अध्यक्ष हैं। बात करी जाए तो ये जो जगत गुरु रामभद्राचार्य विकलांग विश्वविद्यालय है उसके संस्थापक और आजीवन कुलाधिपति हैं। ये विश्वविद्यालय जो होता है केवल चतुर्विध विकलांग विद्यार्थियों को स्नातक और जो मतलब ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री प्रदान करता है। बहुत ज्ञानी व्यक्ति हैं, 240 से अधिक पुस्तकें लिख चुके हैं। और साथ में वर्तमान में बात करी जाए जो रामानंद संप्रदाय है उसके जगत गुरु इनमें से एक है। 1982 से इस पद पे बने हुए 22 भाषाओं का इनको नॉलेज है। 2015 में सरकार ने इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया था। 2003 में मध्य प्रदेश का जो संस्कृत एकेडमी है उसने राजशेखर सम्मान से सम्मानित किया था। जन्म इनका उत्तर प्रदेश के जौनपुर में जिले पे हुआ है। इनका वास्तविक नाम जो था वो गिरधर मिश्रा था। बाद में इनको उपाधि दी गई और इनके नाम जो वर्तमान में है जगत गुरु रामभद्राचार्य जी है। गुलजार की बात करी जाए, गुलजार साहब इनका पूरा नाम संपूर्ण सिंह कालरा है, कभी आपसे पूछ भी पूछा भी जा सकता है। इनको गुलजार के नाम से जाना जाता है। बहुत बड़े राइटर हैं, पोएटर हैं। इनका जो जन्म हुआ था वो उस समय पे जब ब्रिटिश भारत था तो पंजाब के झेलम जिला में हुआ था, दीना में। वर्तमान में ये पाकिस्तान के अंतर्गत आता है। इसके अलावा 2002 में इन्हें उर्दू के लिए साहित्य अकेडमी पुरस्कार, 2004 में पद्म भूषण, 2008 में एकेडमी अवार्ड और 2010 में ग्रेमी अवार्ड, 2013 में दादा साहब फाल्के अवार्ड से भी इनको सम्मानित किया जा चुका है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करी जाए तो भारतीय साहित्य का बहुत बड़ा पुरस्कार माना जाता है। 1961 में इसकी स्थापना हुई थी और इस समय ये जो पुरस्कार दिया जाता है ये भारतीय ज्ञानपीठ न्यास के द्वारा दिया जाता है। माँ सरस्वती की एक प्रतिमा होती है, ठीक है। और ये जो प्रतिमा आप देख रहे हैं वर्तमान में, ये जो वाग्देवी की प्रतिमा है, ये हमारे यहाँ जो धार जिले में मंदिर है भोज के द्वारा बनाया गया, वहाँ से ली गई है। 11 लाख रुपए की धनराशि दी जाती है। वाग्देवी की कांस्य की प्रतिमा दी जाती है। पहला पुरस्कार 1965 में पीएससी में बहुत बार पूछा जा चुका है, किसको दिया गया था? जी शंकर कुरूप को दिया गया था।
मलयालम के लिए दिया गया था। और ज्ञानपीठ जो पुरस्कार होता है केवल भारत के नागरिक को ही दिया जाता है। और आठवीं जो हमारी अनुसूची में 22 भाषाएं सम्मिलित हैं उनमें से किसी एक भाषा पे ये साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। और हमारे देश का ये Nobel prize of Indian literature के रूप में जाना जाता है। आगे की तरफ बढ़ेंगे, बात करेंगे प्रश्न क्रमांक सात की। अभी हाल ही में आ, कल आचार्य श्री विद्यासागर जी महाराज ने क्या किया है, उन्होंने समाधि ली है। तो उनका जन्म किस राज्य में हुआ था, क्योंकि अक्सर हमने इनको मध्य प्रदेश में हमेशा खबरों में पाया है। और इनका जो जन्म हुआ था ये कर्नाटक में हुआ था और कर्नाटक में इनका बेलगांव है, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था। लेकिन इन्होंने जो समाधि ली है वो छत्तीसगढ़ के डोंगरगढ़ में जो चंद्रगिरी तीर्थ है वहाँ पर इन्होंने ली है। आचार्य श्री विद्यासागर जी 108 आचार्य इनको संत की उपाधि दी गई थी। 18 फरवरी 2024 को हमारे देश हमारे राज्य में आधे दिन का राजकीय शोक घोषित किया है, क्योंकि मध्य प्रदेश से इनका बहुत अच्छा नाता रहा है और सरकार को कई बार गाइड किया। इनके नाम से एक योजना भी चल रही है हमारे स्टेट में जो कि पशुपालकों के लिए है, तो जीवों को बचाने के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। और जो हमारी जेल में इनका एक प्रोग्राम भी चलता है, जो कैदी होते हैं उनको उनके जीवन को सुधारने के लिए आचार्य श्री विद्यासागर जी के नाम से भी योजना चलती है। उनको हथकरघा उद्योग में लगाया जाता है। इनका उद्देश्य था कि लोगों को सही रास्ते पे लाया जाए। बहुत बड़े तपस्वी थे, जैन समाज में इनका बहुत बड़ा नाम है, उसके बाहर भी इनको बहुत याद किया जाता है। 10 अक्टूबर 1946 को कर्नाटक के बेलगांव में इनका जन्म हुआ था। शरद पूर्णिमा के दिन का जन्मदिन मनाया जाता है। और इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी मूक माटी, जिसकी क्या कहते हैं अनुवाद भी किया गया था। और ये पुस्तक जो हुई थी जब कुंडलपुर में एक प्रोग्राम का आयोजन था उस समय पे इस पुस्तक को रिलीज़ किया गया था और बहुत लगभग पचपन या छप्पन भाषाओं में इसको अनुवादित भी किया गया था। कुंडलपुर की बात करी जाए तो दमोह के पास है और जो जैन धर्मावलंबी हैं इनके लिए बहुत ऐतिहासिक स्थल है, ढाई हजार वर्ष से पुराना है। और क्योंकि यहाँ पर जो श्रीधर केवली हैं इनको मोक्ष स्थली के रूप में भी जाना जाता है। आदिनाथ की प्रतिमा लगभग 1500 वर्ष पुरानी 15 फीट ऊंची प्रतिमा है और इनको आदिनाथ बाबा, इनको श्रद्धालु बड़े बाबा के नाम से भी जानते हैं और सिद्ध क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। आठवीं नौवीं शताब्दी के यहाँ पे अलौकिक मंदिर बने हुए हैं। प्रश्न क्रमांक आठ में बढ़े, राज्य सरकार द्वारा कहाँ पर बनाना फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा? दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना है। ये जहाँ पर केले का उत्पादन मध्य प्रदेश में सर्वाधिक होता है वह है बुरहानपुर। बुरहानपुर में 20 और 21 फरवरी को बनाना फेस्टिवल का आयोजन किया जाने वाला है। आपने संतरे का फेस्टिवल, बहुत सारे फेस्टिवल, स्ट्रॉबेरी फेस्टिवल सुने होंगे। ये बनाना फेस्टिवल अपने आप में एक यूनिक है। इसकी शुरुआत मध्य प्रदेश में सरकार की तरफ से हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि बनाना जो है वर्तमान में बुरहानपुर लगभग तेईस हज़ार छः सौ पचास हेक्टेयर क्षेत्रफल पे खेती करता है, सोलह लाख मैट्रिक टन बनाने का यानी केले का उत्पादन करता है। किसानों के लिए वहाँ पर बहुत प्रकार के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग लगे हुए हैं। इकोनॉमी का टॉपिक है, ध्यान में रखना। एमपी की इकोनॉमी बहुत अपडेट हुई है। क्वेश्चंस यहाँ से बनने हैं तो ऐसे टॉपिक्स को आपको स्विच नहीं करना है। लगभग 1700 करोड़ का बिजनेस करता है बुरहानपुर केले के कारोबार में।
केला कहाँ कहाँ ये इनका जाता है, यानी बनाना इराक जाता है, ईरान जाता है, दुबई जाता है, बहरीन जाता है, तुर्की को लगभग तीस हजार मीट्रिक टन अकेले एक जिला निर्यात करता है। साथ में आप जो केले के चिप्स खा रहे होंगे वो भी हो सकता है कहाँ की हो, बुरहानपुर की हो। तो फेस्टिवल है, यदि आप आसपास के हैं तो जरूर जाइएगा। देश का पहला पीएम जनमन आवास मध्य प्रदेश के किस जिले में तैयार किया गया है? तो ये किया गया शिवपुरी में। नाम याद रखना है, शिवपुरी में पहला जिला है, व्यक्ति का नाम नहीं याद रखना है। पीएम जनमन योजना चल रही है, पीएम जनमन योजना लगातार खबरों में है। तो अभी क्या हुआ है, शिवपुरी में जो सहरिया जनजाति के आदिवासी हैं बागचंद्र, उनका पहला मकान है पूरे देश में जो कंप्लीट किया गया और रिकॉर्ड उनतीस दिन के अंदर कंप्लीट कर दिया गया है। प्रधानमंत्री ने अभी इसका इनोग्रेशन किया था, उसके कुछ ही दिनों के अंदर अंदर इसको क्या कर दिया गया, तैयार कर दिया गया। तो सभी को आवास उपलब्ध कराए जा रहे हैं। जो भी हमारी विशेष पिछड़ी जनजाति है, सहरिया जैसी जनजातियाँ, तीन जनजातियाँ, सभी को क्या किया जा रहा है कि मुख्य धारा में लाया जा रहा है, उनको जो जो भी डेवलपमेंट हो सकते हैं उसको पूरा किया जा रहा है। आगे की तरफ बढ़ेंगे। पिछले दिनों हमने आपसे प्रश्न पूछा था कि नर्मदा एवं तवा का संगम किस गांव में होता है। आशीष जामरा है, राजकुमारी है, सभी ने आंसर दिया था। आप सभी लोग आंसर जरूर दिया करें प्रश्नों का, तीन बातें लिखे, दो बातें लिखे, कमेंट करके दें, पर आंसर जरूर दिया करें। बहुत जरूरी है आप सभी का आंसर देना। आज जो लोग दे रहे हैं उसका अनुभव 28 अप्रैल को जब पेपर दे के आएंगे तो 29 अप्रैल के Current Affairs में मेरे को जरूर बताएंगे। तो इसका जो संगम होता है नर्मदा एवं तवा का, ये कहाँ पर होता है? बांद्राभान होशंगाबाद में होता है। इसमें बहुत सारी अच्छी चीज़ें यहाँ पर आशीष के द्वारा और राजकुमारी के द्वारा बताई गई। कार्तिक माह की पूर्णिमा में मेले का आयोजन होता है जिसे मिनी कुंभ भी कहा जाता है। नर्मदा पूरब से पश्चिम की ओर बढ़ती है, हमें पता है। भारत की पांचवी बड़ी नदी है, शिवपुत्री बोली जाती है। तवा नदी जो है नर्मदा की प्रमुख सहायक नदी है और ये उद्गम इसका छिंदवाड़ा के चेरक कठारी महादेव जो पर्वत श्रृंखला है वहाँ पर होता है। मध्य प्रदेश का सबसे लंबा पुल तवा नदी पर स्थित है। खंभात की खाड़ी में जाकर के नर्मदा मिल जाती है। नर्मदा की बात करी जाए तो अमरकंटक के मैकल पर्वत से निकलती है। मैकल सुती भी इनको कहा जाता है नर्मदा को, क्योंकि ये मैकल पर्वत से निकलती हैं। और साथ ही में मध्य प्रदेश की जीवन रेखा है, रेवा बोला जाता है इनको। रेवा नर्मदा जी का नाम है। सोम प्रभा भी बोला जाता है, नमोदस बोला जाता है, टालमी के द्वारा ये नाम दिया गया था नमोदोष, ठीक है। और तेरह बारह किलोमीटर की है लंबाई इनकी, और बाईं ओर इकतालीस नदियाँ मिलती हैं, फिर इसके बाद उन्नीस नदियाँ दाईं ओर से, टोटल बाईस नदियाँ मिलती हैं। 2017 में इनको जीवित नदी का दर्जा दिया गया था। इसमें एक सर्वे भी हुआ था, सबसे अच्छा मीठा और स्वच्छ पानी का भी दर्जा इनको दिया गया था। और जलप्रपात कपिल धारा, दुग्धधारा, लक्ष्मण धारा, सहस्त्रधारा और धुआंधार जलप्रपात जबलपुर का है। इसमें तवा नदी की बात करी जाए तो कालीभीत पहाड़ी महादेव श्रेणी होशंगाबाद से निकलती है, एक सौ बहत्तर किलोमीटर की लंबाई है। नर्मदा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है।
मध्य प्रदेश का लंबा बांध जो तवा बांध है, तवा नदी पर बना हुआ है। कितनी सारी बातें एक प्रश्न में आपको यहाँ पे जानकारी मिल गई। मुझे ऐसा लगता है नदियों से जुड़े हुए दिन दो नदियों से आपके प्रश्न आते हैं तो आप इसको कर लेंगे। लेकिन साथ ही साथ क्योंकि नर्मदा जी जयंती मनाई जा रही थी तो उसमें एक छोटी सी बात जनजातियों से जोड़ी होते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा इस समय mppsc के जो आप लोग परेशान हैं वो जनजातियों के लिए परेशान हैं। हमारी MP GK के बुक में एमपी की जो जनजाति वाला चैप्टर है एक साथ ही दिया है हमने, और इतना बता रहे हैं कि अच्छा खासा कंटेंट आपको दिया, डेढ़ सौ से सौ के आसपास पेज का है वो। तो बात करी जाए जो कोरकू जनजाति समाज है, इसमें नर्मदा और ताप्ती को माता सदृश माना जाता है। और जो कोरकू जनजाति होती है प्रत्येक अमावस्या पर ये लोग नर्मदा स्नान करते हैं और वहाँ से जल ला करके जो खेत होता है वहाँ पर छिड़कते हैं, और उनकी मान्यता है कि इससे जो फसल होती है उसकी पैदावार बहुत अच्छी होती है। तो यानी जनजाति समाज में भी नदियों का कितना महत्व है, आप उनकी कृषि पढ़ेंगे तो बाकायदे वो एक ऐसा दिन होता है जिस दिन वो अपने बैलों की पूजा करते हैं, उस दिन उनको खेत पे नहीं ले जाते। और हमारे यहाँ भी नदियों को क्या है कि मानने की प्रथा है, हम लोग माँ मानते हैं उसको, तो हमारे समाज में दोनों चीज़ें मिलती हैं। ठीक इसी प्रकार से आप कोरकू के बाद जब गोंड जनजाति पे जाओगे तो वहाँ पर ये लोग बाना गाते हैं। क्यों गाते हैं? क्योंकि नर्मदा की उत्पत्ति की गाथा से जुड़ा हुआ। आपसे कभी भी पूछ लिया जाए जो बाना गोंड जनजाति के द्वारा किसके द्वारा गाया जाता है, तो गोंड जनजाति के द्वारा गाया जाता है। किस उपलक्ष्य में गाया जाता है? नर्मदा की उत्पत्ति की गाथा है। घुमा फिरा के इन तीनों बातों से तीन प्रश्न आपके यहाँ पे बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये उनके कुटुंब का एक अंग है। नर्मदा की पूजन करते हैं, पूजन नहीं करते वो उसे अपनी माँ मानते हैं, कभी पुत्री की तरह उसको सहेजते भी। कितनी मतलब अच्छी बात होती है हमारे जनजातीय समाज में। तो ये दोनों बातें आपको याद रखनी है, दोनों लोग नर्मदा से जुड़े हुए हैं। तो आगे की तरफ बढ़ेंगे और आप सभी के लिए आज का प्रश्न, आज का प्रश्न ये है कि दुर्लभ वाद प्रसंग इसका आयोजन किया जाता है। कला एवं संस्कृति, मध्य प्रदेश की कला एवं संस्कृति आपके पीएससी के टॉपिक में उससे जुड़ा हुआ प्रश्न है। किसकी स्मृति में आयोजित किया जाता है, जिनकी भी स्मृति में आयोजित किया जाता है उनके बारे में दो से तीन बातें बतानी है। साथ में ये प्रोग्राम होता कहाँ है इसके बारे में बताना। Current affairs जरूर शेयर करना है, आप लोग नहीं करते हैं, पसंद आता है तो लाइक किया करें और साथ में शेयर जरूर करा करें, एक मित्र को करें, एक एक सहयोग से हम लोग बहुत सारे लोग कारवां मिल जाएगा, जुड़ जाएंगे। साथ में पढ़ाई चालू करके रखें, समय बहुत कम है, सिलेबस बहुत ज़्यादा है, अपना ध्यान रखें। तब तक के लिए हमारी और आपकी मुलाकात फिर होती है अगले Current Affairs में। जय हिंद।